नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल मिस्टर सेसी प्रिवेश एर में तो दोस्तों यह जो पेपर दिखाई दे रहे हैं आपको वह हैं कॉंस्टेबल जीडी के जो की हुआ था 19 फरवरी 2019 को 2019 में एससी जीडी के लगबग 54 सैट हुए जिसमें से लगबग 20 सैट में करा चुका हूँ जिसके अंदर आपको मैस का डेटियल सोलूशन दिया जा चुका है प्रोवैड किया जा चुका है डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक बिल जाएगा जरूर जाके देखें उस चीज़ को बहुत ही इंपोटेंट सैट है और ठीक है चलो कोई दिकत नहीं देखो पहला कोशन देख लेते हैं और हाँ अगर आपको पसंद आये तो जरूर सब्स्राइब कर ले जुड़ जाना अगर आप नए हैं तो इस चैनल पर ठीक है देखो कोशन नंबर 51 है यानि कि जो पहला कोशन है वो क्या गया रहा है कि जब वह 15 km की चाल से जाता है यानि कि अगर वह स्पीड अपनी बढ़ा देता है और वह जाता है 15 km प्रती गंटे की गती से तो वह 5 मिनट की क्या गरता है लेट कहुंचता है तो उसके कारेल है और उसके घर की बीच में मान के चलो यह उसका ऑफिस है ठीक है और यह इसका होम है ठ यानि की स्पीड 2 इस्पीड 1 और एस्टु माइनस का एस्वण इंटू में डिफ्रेंट्स ऑफ टैम डिफ्रेंट्स ऑफ बोथ टैम ठीक है यह तो इसका डारेट्स फॉर्मूला हो गया आप देखो क्या से स्वाइशन करेंगे जो इसका स्पीड 2 है वो कितने है 15 ठीक है 15 X in 10 ठीक है 15af 15 मा इनस का टैन और इहें कितना हो जाएगा देखो यहां 20 मैंड की दयरी से पहुच रहता दोनों का monde 15 में से 10 जाएंगे दिए कितना आएगा 5 ठीक अब देखो 5 एकम 5 5 तिया 15 दो दूनी 4 दो पंजे 10 कितना ओगया 5-3 15 के बटे में कितना ओगया 2 यानि कितना आजाएगा 7.5 km या आपका अंसर हो जाएगा यानि कि उसके ऑफिस से और उसके घर के बीच में दूरी कितनी है 7.5 55 km यह बहुत आसान कोशंटा लेकिन यह अगर आपको पता है इस अधिया आपको पता है तो आपको बहुत ही मजाहने वाला है आदरवाईज आप इसके इंदर पजल हो जाओगे ठीक है यह बात आप समझ़ेंगे अ क्यों देखलिते हैं डिक है क्या है नेक्स प्लस 4, x plus 12 x minus 1 और x plus 5 यह समानुपात में देखो समानुपात का मतलब क्या होता है समानुपात का मतलब यह होता है कि अगर मैं x plus में 4 कर दूं तो x plus में 12 हो जाएगा यानि कि जो इसका ratio होएगा यह किसके बरावर हो जाएगा x minus 1 और x plus 5 के बरावर हो जाएगा यह ratio ठीक है अब क्या करेंगे इसको कर देंगे cross multiply ठीक है x plus 5 यानि कि x plus 5 को कर देंगे x plus 4 से multiply और x minus 1 को कर देंगे किससे x plus 12 से multiply अब देखो इसको solve कर लेते हैं आगे यानि कि x square हो जाएगा और 4 x हो जाएगा ठीक है 5 x हो जाएगा और 5 और 20 हो जाएगा clear x square हो जाएगा और 12 x हो जाएगा minus का x हो जाएगा और minus का 12 हो जाएगा अब मैं आपको थोड़ा सा और elaborate कर देता हूँ कैसे एक मिनट देखो पहले इसको इससे multiply गिया x square आ गया फिर इसको इससे multiply गिया कितना आ गया 4 x आ गया फिर हमने क्या किया फिर हमने इस 5 को इससे multiply किया देखो 5 x आ गया फिर हमने क्या किया इस 5 को इस multiply से गिया 5 को 4 से तो 5 और 20 आ गया इसी तरीके से हमने शेम यहीं किया x को x से multiply किया x square हो गया और फिर मैंने इसको किस से किया फिर मैंने इसको किया 12 से तो यहां 12 x हो गया अब यहां पर minus 1 था तो minus 1 into x कितना हो जाएगा minus का x और minus 1 into 12 कितना हो जाएगा minus का 12 तो यह चीज़ आपको plus minus का थोड़ा सा दिहान रगना है otherwise चीज़े बहुत आसान है अब देखो यहां पर जो plus का है x square और यहां पर भी plus का है x square यह इससे कट जाएगा ठीक है अब यहां कितना बता है 5 और 4 कितना हो जाएगा 9x और plus में कितना हो जाएगा 20 clear अब देखो 12x में से 1x जाएगा तो कितना बचेगा 11x minus का 12x यह x इधर चला जाएगा तो कितना जाएगा minus का 2x और यह इधर चला जाएगा 2x और यह इधर चला जाएगा 20 30 32 minus का minus से minus कट गया x is equal to कितना हो जाएगा 16 खीख है आप क्या कहरा है कि आप आपको फाइनली आपको क्या मिल चुका है आपको x 2Kid вопросor 1100 अब इसका क्या निकालना है मंद्यसमणूर्पाद बात निकालना है तो इसका च्छेंगे अरक्षी « currents नंगाश्यूलीvantagem 2800ों9 और 144 का अगर स्क्वेर खुलेंगे तो कितना हो जाएगा 12 यानि कि 12 आपका अंसर हो जाएगा यानि कि option क्या गरा कि company fee में पुरुस करमचारी के संख्या company fee यह री company fee और इसमें पुरुस पुरुस और महिला यानि कि यह male है और यह female है ठीक है फी में पुरुस करमचारी कितने हैं इन्टू में कितना हो जाएगा आनि कि 8 के बुटे में हो जाएगा 15 इंटू में कितना हो जाएगा 360 15 15 15 32 15 14 यानि कि company fee में पुरुस करमचारी है वो कितने हो जाएगे 192 अब क्या कहा रहा है company d में महिला करमचारी के संख्या गनुपत company d यह री और 320 है ग्यारा नो कितना होता है बीस यानि कि 320 इंटू में 11 सौरी महिला है पूछ रहा है महिला है कितनी हो जाएगी 9 के बटे में 20 अब आप यहां से देख सकते हैं ठीक है अब यहां से क्या दीचीज देख सकते हैं 9 10 12 यानि कि 3 618 और 3 412 तीन अठे 24 ठीक है और क्या हो रहा है चार चार एकम चार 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 दुनी आठ और क्या हो रहा है चार चुक सोला और चार तिया बारा अनसर कितना आ जाएगा आपका चार रेशियो 3 यानि कि option B इसका एक्टम collect answer हो जाएगा ठीक है डियाई का question है आपको कोशिश करना है कि इसको last में किया जाए सबसे पहले इसको करने की कोई जरूत नहीं है क्योंकि इसमें होता है कि कई सारी calculation हमको बार-बार करनी पड़ती है तो वो calculation से आप बच जाओगे तो इनको चार पांच question होते हैं इनको last में करो पहले मत करो मतलब जैसे single single मत करो एकटे करो इनको next question देखो दो संख्या हैं तीन और पांच के नुपात में हैं ठीक है यानि कि ये तीन x हैं और ये पांच x मान के चलो अब क्या कर रहा है यदि प्रतेक में 9 गटा दिया जाता है इसमें से 9 गटा दिया और इसमें से 9 गटा दिया गटा दिया तो प्राफ संख्या हैं कितनी हो जाती ह 12 के upon में 23 हो जाती है किलिए अब यहां से मेरे को क्या करता हूं मैं यहां से x निकाल लेता हूं है ना 23 कितना होता है 69 और 23 कितना होता है 9 27 की 2 9 2 9 18 2 कितना हो जाएगा 207 ejaculto में 12 5 कितना होता है 60x और 129 कितना होता है 108 यहां से इधर आजएगा तो कितना आ जाएगा 9x और और यह माइनस का 207 है, उदर जाके क्या हो जाएगा, प्लस है, यानि कि माइनस का 108 प्लस का 207, ठीक, 207 में से 108 गटा दिया हमने, 17 में से 8 गया 9, किलियर हो गई, और यहां पर कितना बचेगा, 9 का 9 हो जाएगा, तो कितना बचा 99, यानि कि 9 x is equal to कितना आगे 99, और x की value कितनी आजाएगी, 11, 33, और 11, 55, यह आगई, आप क्या कहा रहा है कि यदि छोटी संख्या में 3 जोड़ा जाता है, छोटी संख्या कौन सी है, यह, इसके अंदर हमने क्या कर दिया, 3 जोड़ दिया, और दूसरी संख्या में 7 गटा जाता है, इसमें से मैंने क्या कर दिया, 7 गटा आपको ध्यान से रखने थी बस और कुछ नहीं नेश कोशन देख लेते हैं बहुत आच्छा कोशन एक पार्क आयताकार आकार का है देखो यह एक पार्क किलियर हो गई यह एक पार्क है आयताकार का है और इसकी जो लंबाई है वो है 240 मीटर और जो इसकी चोड़ाई है वो है 100 मीटर पार्क के केंदर में एक विरताकार लॉन है देखो यह केंदर है और इस तरीके का एक लॉन है विरताकार किलियर लॉन को छोड़कर पार्क का छे जैसे इसकी बात कर रहा हूंग एक इतना हो जाएगा 2400,000, इस में के अदे- realtà 4004 घटा देता हूं 49 गठाय द इस में से 4गया 69, से नों कर्णों और नों का जीरो और जीरो और दो यानि कि इतना आजएगा यानि कि ये क्या है वरताकार है और इसकी परिदी कितनी होती है 2πr इसके लिए मिरको क्या चाहिए इसके लिए मिरको चाहिए र r कैसे निकलेगी r निकलेगी इसके area से इसका area दे रखा है यानि कि πr² 2096 अब πr की value यहां क्या रखनी है है यानि कि 3.14 यानि कि r का square 20096 और नीचे कितना जाएगा 314 और यहां से 2.8 कि यहां पर क्या जाएगा 00 कि इतनी बात समझे आ गए अब देखो तो 2 से काट दूँगा तो कितना जाएगा 157 और 2 से मैंने यहां काट दिया कितना जाएगा 50 कि लियर हो गए अब अब क्या कर सकते हैं इसके अंदर अब मेरे पास कुछ और option नहीं है अब मैं क्या करता हूँ इस 2096 को 157 से क्या कर देता हूँ भाग कर देता हूँ कि लियर हो गई बात अब मैं क्या करता हूँ भाग करता हूँ सब्सकें इसको यहां सबसागोह सब्सक्राइब कर लिए 2-0-09-10076 Сब्सक्राइब कि उस्टहरी कि शक्रमाइब गया 157, 10 में से 3 गया 7, 10 में से 7 गया 3 और 9 में से 5 गया 4, यहां पर कितना जाएगा 9, 157 दो नहीं कितना होता है, 314, 157 दो नहीं कितना हो जाएगा, 314, 9 में से 4 गया 5, 3 में से 1 गया 2, और 4 में से 3 गया, 125, अब यहां पर कितना जाएगा 6, अब मिरे को किस से काटना चाहिए इसको अब देखो मेरे को किसे जा सकता है यानि कि इसको काट के देखते हैं 157 इंटू में चे से नहीं जाएगा चे हैर्ट से नहीं जाएगा चैट्या 1 इसको हो गई अब 128 से कट गया अब यहां पर कुछ निवस्ता है यानि कि जो आर का स्क्वाइर है वह कितना हो जाएगा आर का इस पर कितना हो जाएगा वन टू एट इंटू में 50 अगर यह खुलता है तो खुल दो इसको यानि कि पाच इंटू पांच पच्चिस तुनी पचास एक यह कैसे खुलता है 64 दूनी 128 और यह किसे खुलेगा आठ से और यह दो का एक भारा गया और एक का पांच भारा गया आठ दूनी 16 पंचे 80 यानि कि जो इसकी रेडियस हागी नहीं कितनी हो गई भाई इसकी रेडियस हो गई है 80 अब क्या पूछ रहे है आप पूछ रहे कि इसका क्या निकालना है अभी इसका निकालना है इसका परिधी परिधी का क्या फर्मूला होता है इसका होता है टू पाई यार टू तो है पाई को क्या लिखना है 3.14 और आर को कितना लिखना है 80 80 दूनी कितना होता है 160 ठीक है 160 इंटू में 3.14 अब मिर को क्या करना है इसको कुमर करना है multiply 0 0 आ गया 16 4 64 की 6 16 16 6 कितना हो जाएगा 22 की 2 16 382 कितना हो जाएगा 50 यानि कि 502.40 यानि कि answer क्या जाएगा इसका option हो जाएगा answer D हो जाएगा इसके अंदर देखो calculation कितनी भरमार थी calculation की अगर थोड़ा सब्सक्राइब हो गया तो कोशन गया हांस से ठीक है चलो next question देखते हैं 14 460 की एक रासी को A B C T के बीच में इस परकार बाटा जाता है कि A B जब भी इस तरीके का कोशन आदेना सबसे पहले क्या करना है आपको सब लिख लेना ए A B C और D A B जो ratio है वो कितना वे रखा है 3 ratio 5 अभी और सी यानि कि दे रखा थे रह थे आप इसे के नीचे लेखेंगे बी और सी कितना दे रहखा है छे रेस्शो साथ अब सी और डी सी और डी तो इसके नीचे फिर से लिखेंगे विछे सोच हो तीन पाँच अभी यहां पर एक यहांपे किश्व करना है यहांपे कितना करना है पाँच यह साथ इसके बाद साथ और यह 16 और यह 14 है यहांपे भी 14 और यहांपे भी 14 जो इसका रेश्याओ आएगा कितना रहेगा चौधा पंचे सत्त्य चौदा च्रीक च्रीक कितना हो जाएगा यह इसका रेश्याओ अगया 84 कट रहा है कुछ कहीं कट रहा है कि देखो यह पीप साथ कट रहा है साथ से इए aata साथ यकम साथ जो गठाईस गपटा इस फानाल साथ और साथ यह जृता है और कुछ कटता है यह यह चुछ ज्बे A का ratio यह है रहा 36 और C का ratio कितना है 70 अब इनके बीच में क्या निकालना है इनका अंतर निकालना है 70 और 36 70 में से 36 जाएगे तो कितना बचेगा 34 यानि कि क्या पूछ रहा है यानि कि 14 460 total value थी इनका जो अंतर आया कितना आया 34 अपॉन में कितना आजाएगा इन सब को जोड़ लो यानि कि 60 30 90 कितना हो जाएगा यह 96 96 यानि कि 70 70 140 और कितना हो जाएगा 1445 एक सब पैंतालिस के बटे में कितना हो जाएगा इन दोनों को जोड़ लो बटे में करके 5 6 5 11 14 और एक 241 यहां पर कितना हो गया 241 अब देखो जो आंसर होगा आपका वो आंसर क्या होगा 17 का मल्टिपल होगा किलियर हो गई देखो 17 एकम 17 और 7 यह नहीं जाता तो यहां पर यह क्या है यह है प्राइम नंबर तो आंसर जो 17 और यह 37 दूनी 34 यह अंसर हो सकता है 17 से यह भी जाता और 17 से यह भी नहीं आता सीधे सीधे आपको पता चल गया अंसर कितना हो जाएगा 240 अब मैंने यह कैसे कर दिया अब देखो जब मिरको पता है कि यहां पर 144 60 है ना और यहां पर 34 और यह 241 टोटल हो गया और मिरको यह भी भी जह ऀए है 34 को तद तुम कैसे लिख सकते हो यह चीज़ सोचो 34 को आप विल्ग कैसे लिख सकते हो यानरी कि 34 को लिखते लिख सकते हो 172 याननि कि इसके अंदर जो एक स्ट्र doet रहा है वो कौन सा रहा है 75 यह क्या है यह शूर्ड राइम और प्राइम नंबर कौन 41-17 से नहीं जा रहा तो 17 को कौन काटेगा कोई नहीं यानि कि जब इसको multiply करेंगे ना तो 17 का एक जो फैक्टर 17 का जो एक गुड़ज रहेगा वो answer में जरूर मौजूद होगा और वही चीज मैंने देखा और वही चीज जो चारो option थे एक, दो, ती, चार, चारो option में से ये देखो answer जो आपका B है इसके अंदर 17 का multiple है और यही आपका answer हो जाएगा ठीक है अगर आप क्या कर सकते हो आप यह सो सकते हो कि नहीं भाई अगर दोनों class हो गए तो देखो यार paper मैंने सो set किया नहीं paper तो commission ने set किया है और व चार सेंटीमेटर तिर्जावाले धातू के एक गोले को पिखलाय जाता है और प्रतेग 4.6 cm वयाज की छोटी छोटी गोला कार गेंदों के लूप में डाला जाता है बनने वाली छोटी गेंदो के संख्या पतानी है अब हो क्या रहा है कि एक ये बड़ा गोला है और इस ग करके इसको पिगला कर यह चोटी चोटी गोलियां बना दी गई है तो यह पूछ रहा है कि यह जो चोटी चोटी गोलिया है यह कितनी बनेंगी तो इसको पता करने के लिए मिले को क्या करना पड़ेगा इसको मेल्ट करना पड़ेगा और इसको मेल्ट करने के लिए मिले को क्य इसकी तिरजय थी तर्जव जो चार कितनी बार आ जाएगा तीन भी जो नीचे बार जो छोटी वाली गोली थी उसका व्यास तो कितना स्चार 6.4 ऑब नीचे 2.2 इंसे 1.2 अब यहांपे पॉइंट टू को हटा के, ऊपर क्या लग जाएगी, तीन, जीरो लग जाएगी, हैना, दो, दूनी, चार, एक चार कट गया, दो, दूनी, चार, चार, दूनी, आठ, और ये कितने है, तीन, जीरो, कितना हो जाएगा, अंसर, आठ हजार, आठ हजार आपका अंसर हो जाएगा, यानि कि option first आपका एक दों correct answer हो जाएगा, ठीक है यह जो paper आपको ऐसा तो नहीं लग रहा है कि यह GD का paper है भी या नहीं है क्योंकि थोड़ा सा इसके अंदर calculation जादा है, भाई लिख देना कि मेरे को PDF चाहिए, ठीक है आपको PDF प्रोवाइड करा दी जाएगी, कोई इतनी बड़ा issue नहीं है, ठीक है लेकिन आप जोड़ो subscribe करो अपने channel को और share भी करो, ठीक है next question देखो तीन धरात्मक संख्याएं दी हुई है यदि उन में से किनी दो के आउसत को तीसरी संख्याँ में जोड़ा जाता है तो प्राप्त योग 172, 216 और 118 है, दी गई तीनों संख्याँ का आउसत क्या हो जाएगा, देखो ये question है, बहुत ही lengthy, ये भी देखो question कितना lengthy है, मान के चलो ये पहला question है, ये first number, ये second number और ये third number मान के चलोगी, पहला x हो गया, दूसरा y हो गया और तीसरा क्या हो गया, जैड हो गया अब ये क्या कहा रहा है, ये उन में से किनी 2 के आउसत, यानि कि मैं क्या करता हूँ इन दोनों को जोड़ता हूँ, इन दोनों का आउसत निकालता हूँ x प्लस y और इसको क्या कर दूँगा, दो से भाग कर दूँगा, और सथ निकल गया तो तीसरी संख्या में जोड़ दिया आता है, तीसरी संख्या में जोड़ दिया गया किसमें, जैड में, तो कितना होगा, 172 हो जाएगा clear, अब इसी तरीके से मेरे को सारी करना है कितना हो जाएगा y और इसको जोड़ने के बाद कितना आ गया 180, इतनी चीज कहानी आपको सामय में आ गई कि नहीं बताओ जल्दी, देखो कुछ नहीं करना है, तीन संख्या ही थी हमने मान ली x, y, z, clear, आप क्या रहा है कि इन में से किनी 2 को जोड़ दो, यानि कि इन में स इसका औसर निकार लिया, फिर प्लस में क्या कर दिया, z कर दिया, कितना आ जाएगा, 172, y में प्लस, z कर दिया, 2 से भाग कर दिया, और ये x आ गया, तीसरी संख्या में जोड़ दिया, या गया, इस तरीके से मैंने ये सारा solve कर दिया, अब मैं क्या करता हूँ, अब मैं क् सबस्क्राइब क्यांुक्त अब इसी तरीके से यहां पर करेंगे यादि की वाई पिलस चैड पिलस में 2X और 216 दूनी कितना हो जाएगा 412 216 216 दूनी कितना हो जाएगा भाई 432 यहाँ पर कितना हो जाएगा 432 अब इसी तरीके सा यहाँ पर करेंगे यानि की x plus में z plus में 2y और 180 दूनी कितना हो जाएगा मेरे 360 किलिए इतनी चीच अब देखो, अब क्या करना है, इनको जोड देते हैं आपस में, देखो, 1x, 2x, और ये 1x, कितना हो गया, 4x, इसी तरी से 4x हो जाएगा, इसी तरीके से 4y हो जाएगा, और इसी तरीके से 4z हो जाएगा, तो मैं क्या करता हूँ, 4 common ले लेता हूँ, यहांसे, 4 मैंने common ले लि और ग्यारी सो जाएका कितना हो जाएगा एक हजार 1130 और 1136 कितना हो जाएगा भाई 1136 अब यह 4 है यहां पर नीचे आ गया ठीक है चार दूनी आठ तीन आ जाएगा चार अठे बद्थिस और कितना जाएगा चार चौक सोला चार दूसो चौरासी आगया अब इनका ओसत क्या पूछ रहता कि यदि तीनो संख्याओं का ओसत क्या होगा देखो तीनो संख्याओं आपको मिल गए किनी यह वाला चार यहाँ चला गया है तो यहाँ से हटा देना कभी आप confused हो जाओ तो X प्लस Y प्लस Z इसकी value कितनी मिल जाएगी 284 अब 284 को क्या करना है इसको 3 से भाग कर देना है क्योंकि यह 3 है और 3 और सथ निकालने के लिए number of quantity से भाग करेंगे यानि कि 3 एकम 3, 327 ठीक है 3412 और 2 के बटे में 3 यानि कि 94 सही 2 बटा 3 यानि कि option first इसका एकदम correct answer हो जाएगा उम्मीद कर रहा हूँगा कि आप सभी लोगों को बहुत अच्छी तरीकर सांज में आ रहा होगा ठीक है नेस्ट कोशन देखो यदि एक ट्रेन की चाल 10 किलोमेटर प्रती घंटे की वरद्धी की जाती है तो उसे 360 किलोमेटर की यादर करने में 3 घंटे में समय लगता है इसकी बड़ी हुई गत्य बतानी है क्या हो जाएगा देखो भहुत आसान कोशन है बस थोड़ा सा ध्यान से देखना क्या गह रहा हूँगा इसके अंदर देखो क्या कह रहा है कि ये ten गंटे कम समय लगता है और ये ten गंटे कम समय लग रहा है कब लगता है जब यदी एक train की चाल में दस किलोमेटर प्रती गंटे की बृदधी की जाती है मान के चलो कि यहाँ पे पहले x था और यहाँ पे क्या हो गया x plus 10 था अगर मैं इसका difference निकालूँगा तो कितना आजाएगा तीन आजाएगा बस इतना आपको करना था और क्या पूछाए इसकी बढ़ी हुई कती क्या है मान के चलो यह option दिये हुए है आपके है ना यह option रखेंगे जो यहां पर काट रहो जैसे मान के चलो कि मैं 30 रख देता हूं यहां फिक है यहां पे क्या रख देता हूं बढ़ी हुए बढ़ी हुए पूछ रहा है तो यह बढ़ी वैयु बढ़ी हुए वेल्युए वेली है यह x plus 10 तो कितने रख देता हूं 30 हो एक क्यों कि यहां पर कितना हो जाएगा सब्सक्राइब कला यहां पर रख ड़ता हो यहां रख देता हूं इसस रख टो चारी चारी 26 और यहां पर कितना हो जाएगा यहां तो से एक 0 कट गे, 3 x 3, 3 x 3, 3 x 6, यहां पे 12, यहां पे 9, इन दोनों का difference निकालिंग कितना रहा है, 3 आ रहा है, जी बिल्कुल 3 आ रहा है, तो यह आपका क्या हो जाएगा, यानि कि आपका 40 answer हो जाएगा, यानि कि option B, इसका एक्दम correct answer हो जाएगा, अगर आपको ऐसे नहीं क ठीक है यहां पर इसको क्योंमन ले लिए यहां पर एलसे में ले लिए और फिर बाद में जैसे करते हैं एक कोशन देख लेते हैं, क्या कहा रहा है नीचे दिए गए आंकणों के, परास माद़िका और बहूलग का माद्ध का माध्धय गया है, अब इहां पर आपको नथ 3 ची पूछाले रेंज पूछा है परास और यहाँ पर क्या पूचा है बहूलग फूचा है, देखो एक कोशन और आया था पहले ही इसको हिंदी में देखो English में इसको बोलते हैं Range हिंदी में इसकी जगर क्या पूचा हुआ था ay पूछा जा सकता है और यहां पर पराज हो सकता है तो आप पसे निकालते हैं या लुका है यानि कि जो आपकी range हो जाएगी ना वो यह होगा यानि कि सबसे बड़े में से सबसे छोटे को घटा दो यानि कि 9 में से 1 घटा दिया तो कितना आजाएगा 8 यह आपकी range आ गई अब बात करते हैं कि यहां पर भूलक को भूलक निकालना है फिर माधी का निकालने के लिए क्या करना पड़ता है इसको range में लगाना पड़ता है तो सबसे छोटे से चलते हैं सबसे छोटा क्या है 1 1 कितने हैं 1 2 3 यानि कि 1 अब देखते हैं 2 2 है क्या दो एक है, दो, तीन है क्या, एक, दो, दो बाद तीन है, चार है क्या, देखो, एक, यानि कि चार कितना बार है, एक बार है, पांच है क्या, पांच, एक बार है, छे है क्या, देखो, एक, दो, छे कितनी बार है, दो बार, साथ देखो कितनी बार है एक बार साथ कितनी बार है एक बार आठ देखो कितनी बार है एक बार एक बार आठ कितनी बार है एक बार नौ देखो कितनी बार है एक बार दो बार तीन बार और यह चार बार नौ कितनी बार है चार बार अब इसके नदर क्या करना है मेरे को ना जैसे मैंने यहां पर कर लिया तो मेरे को सबसे पहले गिनना है इनको कहीं कोई नमबर मिश्टों नहीं हो गया एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, सोला हो गए यहां पर बिकिन लेते हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, सोला clear हो गया, देखो हमारी क्या है हमारी range निकली निकाल चुके है, हमने range निकाल ली है कितनी आ गई है, 9 में से 1 गटा है 8, अब हम क्या निकालते है, इसके निकालते है मादी का, मादी का निकालने के लिए में को क्या करना पड़ेगा देखो, यहाँ पे 16 निमबर थे 16 में से क्या करते हैं, 7 यानि कि 3, 3 यह हो गया 3 यह हो गया, यह 7 यहाँ से भी 7 छोड़ देते हैं, 3 6 और 1, 7 ठीक है, 7 छोड़ देते हैं तो आपके पास क्या बच गए, यह 2 निमबर बच गए इन दोनों को जोड़के 2 से भाग कर देंगे 6 और 5 कितना होता, 11 और 11 को 2 से भाग कर दें, कितना हो गया, 5.5 तो यह आपकी माद्धी का आगई 5.5 अब देखो, मान के चलो कि यहाँ पे 16 निमबर थे जब सम निमबर होंगे वो आपकी क्या आजाती, माद्धी का आजाती यह हो गया, अब आपको क्या निकालने है बहुलक निकालने है क्या निकालने है, बहुलक बहुलक मैंने क्या आखा, जो नमबर सब से ज़ादा होगा वो यह बहुलक होगा, देखो, 9, 4 बार है तो यही आपका क्या हो गया बहुलक हो गया और क्या निकालना है नीचे दिए गए आंकडों के परास माध्य का और बहुलक का माध्य निकालना है यानि कि इन तीनों को मिलाके क्या निकालना है क्या निकलना है माध्य निकलना है तो 9, 8, 17, 5 कितना हो जाएगा 22.5 यानि कि 22.5 इसको क्या कर देंगे माध्य निकलने के लिए 3 से भाग कर देंगे 3 सत्य 21, 3, 5, 15 कितना आ गया 7.5 यानि कि 7.5 यानि कि option 3 आपका एकदम correct हो गया देखो basically जो अब तक मैंने set करवाया ने लगभग भी set करवा दिये 15 set मानके चलो 15 से भी set मैंने करवा दिये कभी भी इस वाले question में परास माध्य का बहुलक तीनो एक साथ नहीं निकलवाया है अगर निकलवाया भी है तो इस तरीके से माध्य है नहीं निकलवाया है तो आप समझ सकते हो कि ये question है थोड़ा सा land थी ठीके next question देखते है एक pipe 10 minute में एक tank को भर सकता है मानके चलो एक ये pipe है और ये 10 minute में भर रहा है जबकि दूसरा pipe 12 minute में किसे खाली कर रहा है यानि कि एक pipe भी है जो कि इसको 12 minute में क्या कर रहा है खाली कर रहा है देखो जो खाली कर रहा है उसके आगे मैंने क्या लगा दिया मैनस ताकि मुझे याद रहेगा कि ये खाली करने वाला pipe है और ये भरने वाला पाइट है अब मैं क्या करता हूँ इसका ले ले लेता हूँ L-CM और जो LCM कितना आएगा इसका 60 ले लेता हूँ 10-6-60 और 12-5-60 यानि कि जो ये क्या है ये इसकी efficiency है यानि कि ये 6 की दर से भरती है और ये 5 की दर से क्या करता है खाली करता है इतनी चीज आपको clear हो गई होगी अब क्या कहा रहा है यदि पाइपों को बारी-बारी एक-एक मि पाइप B खोला तो basically pipe A से तो 6 भर दिया और pipe B से फिर से 5 क्या कर दिया खाली कर दिया तो कहने का मतलब यह है कि दो घंटे में जो पानी भरा गया है वो कितना भरा गया है एक unit यानि कि दो घंटे के अंदर कितना पारी भरा गया है एक unit अब मैं क्या करता हूं अब लगबग क्या देखते हैं अब ना इसी तरीके से आगे चेंच चलाएंगे तो लगबग क्या करता हूं मैं 54 बार इस त Your Fourth तो इस तरीकिसे हमने 54 पेर बना लिए चैवण पेर बनायेंगी तो इसके अंदर कितना पानी ब्रा गया यानि कि 54 यूनिट पानी बरा गया अब कितना पानी भरना है जए यूनिट और बारी इसकी है एक एक के-leyr साथ यानिकि चाववन प्लस है साथ हैंनि कि 7 यूटटे गुरा पानी भर गया देखो यह 54 मीटर पानी पानी का भर आ गया यह जब इन्होंने 2 गंटे के शचे उन्ते पानी घंटे में किसज़ानी कितना हो जाएगा एक 108 और यह प्लस में जो छे गंटे जो चे यूनिट पानी भरा गया है यह अगले एक गंटे में भरा गया है तो इसका मतलब क्या हो गया से 1 यानि कि टोटल एक सो नो घंटे यानि कि एक सान्णौ घंटे लगेंगे इस साठी यूनिट पानी को भरने में तो बताओ यह कोशन कैसा था है eth स्कूशन देखते हैं एक सभू में कुछ व्यक्ति की ओसत जो उंचा ही है वो कितनी है 155.5 जैसे कुछ व्यक्ति हैं तो मानके चलो 155.5 इनकी क्या है ओसत है और यह व्यक्ति मानके चलो एक्स है बाद में क्या हो रहा है कि यह चार व्यक्ति यहां से चलो जाते हैं इस गुरूप में से 156 जिनकी सटीमेटर होती है 158.4 तीसरे की 152.5 और 143.8 तो यह सब क्या करते हैं यह सब चले इस गुरूप से तो मैं क्या करता हूं इन सब को जोड़ देता हूं 154.6 158.4 152.2 153.8 इन सब को जोड़ दिया छे चार दस बीस दो चार दो छे आठ चौदा दो सोला तीन उननिस की एक पांच चौग बीस और 21 की दो और यह कितना हो जाएगा 619 619 को क्या करते हैं चार से भाग कर देते हैं क्योंकि और सब कर देता है चार इकम चार दो बज़ गया चार पंचे बीस चार चौग सोला और 478 चार पंचे बीस यानि कि कितना आ गया यह 4 बंदों कि जो ऊचार आगयाओ कि एक सचववन पॉइंट पिचतर और यह कितने बंद थे यह चार बंद थे आप क्या क्या रहा है कि पहली नाम सुरूप जो कितने बढ़ जाते हैं उनक कितना हो जाएगा 56 551 155 65 इस में से घट आएगे तो तो कितना आएगा यहां कितना आएगा आप को पता है यहां पिटना आजाएगा यहां पर आजाएगा 15 पंदर आ जाएगा और यहां पर कितना आजाएगा यानि कि 155 65 में से क्या घटा देंगे 154 75 पांच में से पांच गया 0 16 में से साथ गया 9 कितना आ गया पॉइंट 90 पॉइंट 90 अब यहां से इसका रेशो ले लिया पंदरा इकम पंदरा पंदरा चिक 90 इस एक को मैंने चार से मल्टिप्लाई गया तो इसको भी में को क्या करना पड़ेगा चार से मल्टिप्लाई करना पड़ेगा तो कितना हो जाएगा बहुत जादा केल्पिलेशन हो सकती थी इससे जादा हो सकती थी केल्पिलेशन ठीक है नेस्ट कोशन देखते हैं फिर बॉटमास का कोशन है इसके अंदर भी साफ़धानी बहुत बहुत बरतेनी की जरूबत है और इसको भी लाष्ट में करना जब आप पेपर में ओ ठीक है तो देखो अभी हम इसको देख लेते हैं यानी कि फाँ व्ससे पहले क्या करते ही इसको देख लेते हैं एक के बटे में आठ इतना हो गया अब देखते हैं अब देखते हैं इसको पांच बटे साथ इंटू में ग्यारा बटे आठ पांच बटे साथ इंटू में ग्यारा के बटे में आठ कुछ करता है नहीं करता ग्यारा पंचे पचपन यानि कि पचपन के बटे में साथ अठे कि तो इतना हो जाएगा 56 माइनस कुछ करता है करता है 2 तीय 6 2 चोक 8 और तो नहीं करता 5 थीय 15 5 थीय 15 और 7 चोक 28 इतना हो गया किलियर आप क्या करते हैं यह ब्रैकेट है इस ब्रैकेट को भी सॉल्ड कर देते हैं 56 और 28 का यहाँ पे 55-55 रहेगा और और 8 ही दूनी छपपन तो 15 दूनी कितना हो जाएगा 30 5 का 5 और 5 में से 3 दो यानि कि 25 के बटे में कितना जाएगा 56 यानि कि 25 के बटे में यानि कि इस पूरी equation को solve करने पर क्या है या 25 क Prose 2016 25 के बटे में 56 इसको याद रचागा अब देखते हम इस वाली equation को इस वाली यहां पर आ गया और 12, 3 चौक 12, 4 यहां पर आ गया, है न, 1, 1 के बटे में 7, 5, 4, 9 के बटे में कितना आ जाएगा, 12, 3, 3, 9, 3 चौक 12, ठीक है, और तो कुछ होता नहीं, नहीं होता, इसको उपर-उपर multiply करते थे हैं, 3 एकम 3, और 7 चौक 28, 28, एकम 28 में से 3 जाएगा, कितना बचेगा, 25 के बटे में 28, यहां पर भी कितना आगया दोस्तो, यहां पर भी आगया, 25 के बटे में 28, सब्सक्राइब भाई, किलियर है, अब देखो, यहां से कितना आया, 25 के बटे में 26, यहाँ से कितना आया पच्छिस बटे में 18 और यहां से कितना आया एक बटे में 8 याई कि तीनों कर लिया है आप इसको लगाते है देखो 25 के बटे में कितना आता है 56 है न यहां से भाग है तो यहां से जब भाग है तो इसको क्या कर लेंगे 28 के बटे में कितना हो जाएगा 25 है न और यहां पर कितना था multiply और यहां पर कितना हो जाएगा 1 के बटे में 8 28 ही कम 28, 28 दूनी कितना हो जाएगा 56, 25 से यह 25 गड़ गया तो ये एक आ गया, यानि कि एक और ये कितना होगा है, 16, यानि कि एक के बटे में 16, यानि कि option A, आपका एकदम correct answer हो गया, देखो जब भी board mass होना तो बड़ी ही सालधानी से इसको करना है, क्योंकि गलत होने के chances से इसके इंदब बहुत जादे हैं, और सबसे बड़ी बात पत अगर से 15, 625 की रासी, 2 सही, 3 बटे 4 बर्स का चक्रदरवर्दी ब्याज, ब्याज की गड़ना बार्षिक चगरदी आदार पर की जाती है, तो देखो 16 परतिशत, यानि कि पहले साल 16 परतिशत, दूसरे साल 16 परतिशत, और तीसरे साल कितना है, तीन बटे 4 परतिशत, यान कि पहले साल रेट कितनी रहीगी 16, दूसरे साल रेट कितनी रहीगी 16, और तीसरे साल रेट क्या रहीगी, यानि कि 12, क्योंकि तीसरा पूरे साल नहीं है, तीन बटे चार वर्स है, तीन बटे चार वर्स का मतलब क्या हो गया, 9 महिने होगा, 9 महिने का रेट कितना है, 12, अब क दूसरे साल में भी क्या हो रहा है चार के बटे में 25 इसको जब मैं 16 परशेंट को जब इसको भिंद में बदलूंगा तो कितना हो जाएगा चार के बटे में 25 जैने कि 25 से कितनी हो जाती है 39 और जब मैं तीफरे साल को देखता हूँ याने कि 12 के बटे में कितना हो जाएगा 100, 4 तिये 12, और ये कितना हो जाएगा 25, 25 से कितनी हो जाती है 28, है ना, अब मैं क्या करता हूँ, इसको multiply करता हूँ, 25, 25, 625 और 625 इंटू में 25 कितना हो जाता है, 15, 625, 15, 625, अब देखो, ये वाली जो value थी, यहाँ पे same भी क्या बनी है, same value बनी ह है ना, तो इसका मतलब ये है कि ये हमारी value एकदम correct है, जब हम इसको गरेंगे, और इसमें से जो difference निकालेंगे, वो आपका answer आ जाएगा, 29, 29 का square कितना होता है, 29, 29 का square कितना होता है, भाई, 841, 841 को क्या करेंगे, इसको 28 से और multiply करेंगे, 8 हे कम 8, 832, कि 3, 8, 84, और 3 कितना हो जाएगा, 67, 2, 1, 2, 24, 8, 2, 8, 16, 8, 4, 8, 7, 15, 6, 12, 13, और कितना हो जाएगा, 23, 548, और इसमें से क्या कर देंगे, ये आपका क्या आगया, compound interest, यानि कि ये आगया, आपका मिश्रदन, ये मिश्रदन आगया, और ये मूल्दन था, तो इसमें से घटा देंगे, तो क्या आएगा, आपके पास, ब्याज, 8 में से 5 गया, 3, 4 में से 2 गया, 2, 15 में से 6 गया, 12 में से 5 गया, 7,923, आपका क्या आजाएगा, ब्याज आजाएगा, 7,923, यानि कि इसको करेंगे, तो कितना आजाएगा, 23, 548, और जब इसमें से इसको, यानि कि 23, 548 में से 15,625 नेस्ट कोशन देखो किसी वस्तू के अंकित मुले पर 12 सही 1 बटा 2 पर सीशत की छूट देने के बास 700 में बेचा जाता है कहने का मतलब यह है कि 12 सही 1 बटा 2 यानि कि 12 सही 1 बटा 2 परतीशत इसका क्या मतलब होता है 12 दूनी 25 और 1 यानि कि जब इसको छूट दीना कितने की एक unit की तो कितनी हो गई 7 यानि कि ये क्या हो गई इसकी SP छूट देने के बाद 700 में बेच जाता है इस तो simple फी value है बहुत आसन कुशन है कोई दिक्कत नहीं है देखो 7 यानि कि इसको जब मैं 100 से multiply किया तो कितना आ गया यानि कि छूट नहीं दी गई होती तो लाब 60 परतिशत होता यानि कि अगर छूट नहीं दी गई होती न तो लाब कितना होता 60 परतिशत होता यानि कहने का मतलब ये है कि अगर ये 800 की ही बेची गई होती तो लाब कितना होता 60 परतिशत होता तो क्या निकालना है तो आपको वस्तु का क्राह मुले निकालना है वस्तु का क्राह मुले कितना है 100 यानि कि इसको क्या कर देंगे 100 से multiply कर देंगे एक जिरो से एक जिरो कटगे 16 एकम जोला 16 पंचे असी पांच इंटू 100 कितना हो जाएगा 500 जो कि आपका एकदम करेक्ट अंचर हो जाएगा देखो पेपर लेंथी है मैंने नहीं बनाया घर पे बैठके कमिशन का पेपर है और आप ये भी नहीं कह सकते कि नहीं है ये तो जीडी में नहीं आ सकता देखो जीडी का इभाजित करने पर प्रतेक मावले में समान से 10 प्राप्त होता है लेकिन 17 से विभाज है आप देखो जब ऐसा हो जाए ना तो फिर क्या आपको करना है 21 28 और 30 और 35 इन सब क्या निकालना है आपको इसके अंदर जब हम इसको इससे भाग करेंगे ना तो 10 विमेंडर बचेगा है तो यानि कि जो आपकी जो नंबर होगा ना इसके अंदर प्लस 10 होगा लेकिन मैं क्या करता हूँ पहले इसको 17 से मल्टिप्लाई कर देता हूँ क्योंकि 17 का मल्टिपल मेरे को चाहिए क्योंक और इसके अंदर में करते तो दस जोड़ते तो जीरो चार और पांच एक हैनि कि कितना हो जाता है 71 50 यानि कि वह जो नंबर है वह कितना है 71 50 को मैं जब अंकों का योग करता हूँ साथ है और एक 8 85 कितना हो गया 13 यानि कि option B इसका एक्टम correct answer हो जाएगा 13 इसका अंसर आजा यानि कि 280 इंटू में 5 के वट्य में कितना हो जाएगा 8 8 एकम 8 8 24 8 45 45 पांच या 15 25 एक सपचास कितना हो जाएगा 175 25 की 25 या 15 27 75 इसकी female हो गए किसमें E में कंपनिया A और B के कुल पुरुष कमचारियों की संख्या के कितने परतिशत है ठीक है कंपनी A और B पुरुष निका पुरुष की पुरुष की बात कर रहा है तो यानि कि कि कितना हो जाएगा इन दोनों को जोड़ो 260 और 240 कितना हो जाता है 500 हो जाता है ठीक है कितना हो जाता है बाई 500 हो जाता है अब क्या क्या रहा है कि A और B के कुल पुरुष करमचारियों की संख्या के कितने परतिशा थे यानि कि कितने महीला ही थी 175 175 के बटे 175 के बटे में 500 और ये 20 दो जिरो से दो जिरो कटके 5 एक पांच पांच तिया पंदरा और 25 अंसर कितना जाएगा 35 परतिशा यानि कि option आपका D एकदम correct answer हो जाएगा next question देख लेते है रेनू अपनी आय का 30 परतिशत बचत करती है मान के चलो रेनू की जो आय है वो 100 है और 30 परतिशत बचत करती है यानि कि खर्चा कितना किया उसने 70 और 30 का उसने बचत कर ली ठीक है इतनी आसान ही हो गई समझने में यदि उसकी बचत 30 परतिशत बढ़ सौरी चार एकम चार तीन चार चार सत्य ठाइस चार पंजबी 17.5 यानि कि 17.5 ये बढ़ा दिया तो कितना हो जाएगा 70 80 87.5 आप क्या कह रहा है कि रेनू की आय में हुई परतिशत ब्रुदी अब एक बाब बताओ इन दोनों को जोड़के इसकी टोटल आय हो गई है ना त कि जो इसकी टोटल आय कितनी हो जाएगी 126.5 यानि कि कितने की व्रुदी होगे यानि कि 100 से कोई वैल्यू कितनी होगी 126.5 तो इसका मतला व्रुदी कितनी होगी 26.5 यानि कि option D इसका एकदम करेक्ट अंसा हो जाएगा next question देख लेते है बॉड़ मास का question है और इसको भी में चार ऐसे तुकड़ों में करो इसको ज्यादा बहतर रहेगा अब मैं क्या करता हूं अब देखो सबसे चोटी ब्रैकट यह है अब इसको फॉल कर लेता हूं 2-25 कितना हो जाएगा 100 अब यहां से क्या हो जाएगा यहां पर कितने point है दो point है दो point के बाद 2-0 लगा दी है में तो 2 दो में से एक गया एक जैनि कि ईसका सॉलूशन आ गया क्या या एक उर 30 ंए चार यहां क्योट से पहले और और पांच में से गया चार यानिकि चार से चार कट गया अंसर ना गया एक यानिकि ऑप्शन इसका जो आपका बी है वह एक तम इसका करेक्ट अंसर हो जाएगा नेस्ट गोशन देख लेते हैं आसान कोशन था 35 आम बेचने पर प्राप्ट जो लाब है वो साथ आमों के क्रेम उले के बराबर है यानि कि 35 आम का साथ आमों के क्रेम उले के बराबर है तो परतिशब लाब बताईए तो एक्चुलि में हो क्या रहा है ये जो साथ है ना ये जो क्रेम उले के बराबर रता रहा है यही इसका साथ आम बेचे तो इसकेंदर क्या है इसकेंदर यह total कितने को तो 무 हो गए यह सब एक इसको क्या करेंगे इसकेंदर हम क्या करेंगे दो मैंन और साथ वोमेन ठीक है 14 दिनों में कर सकती हैं और तीन मैं प्लस में 8 वोमेन कितने दिन में कर सकते हैं यह कर सकते हैं भाई 11 दिनों में 11 दिनों में कितने दिनों में कर सकते हैं 11 दिनों में कर सकते हैं कि अब मैं क्या करता हूं इसको अपने एक्क्यूशन मनाता हूं चॉदा दूनी इसको अंदर मुल्टिप्लाइ करता हैं चॉदा दूनी 28 मैं और 14 सत्य कितना होता है 14, 5, 7, 14, 64, 14, 14, 98, 98 women 11, 33 men 11, 88 women men, men, 1 side women, women, 1 side 8 men और ये कितना आ जाएगा minus का 5 men और ये 88 women है और ये minus का इधर चला जाएगा तो minus का हो जाएगा minus का कितना हो जाएगा 10 women minus से minus कट गया यानि कि 1 men 2 women के बरबर है के लिए इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी अब क्या कर रहा है कि 5 पुरूस क्या कर रहा है यानि कि 5 पुरूस यानि कि 5 men और 4 women उसी काम को कितने दिन में करेंगे अब एक बात बताओ 5 men की जगह आप 2 women यानि कि 1 men 2 women के बरबर था इसको मैंने 5 से multiply कर दिया तो इसको मैं क्या करूँगा तो आप इसकी जगह क्या लिख सकते हो 10 women लिख सकते हो कि नहीं लिख सकते हो बिलकुल लिख सकते हो क्यों कि 10 और 4 कितना हो गया 14 women हो गया और कितने दिन में ये काम करेंगे मानिके चलो x किलियर हो गई बात है ना किलियर हो गई अब देखो ये वाला जो काम था जितने दिन में ये काम करेंगे उतने ही दिन में तो ये काम करेंगे दोनों को काम तो सेम ही है है ना तो आप क्या करते हैं दोनों को काम यानि कि यहाँ पे 2 women है है ना साथ और चार कितना हो गया ग्यारा इंटू में चौदा यानि कि ग्यारा इंटू में कितना हो गया चौदा इस चौदा से यह चौदा कट गया अंसर कितना जाएगा ग्यारा यानि कि कितने दिन लगेंगे यानि कि पांच प्रोस और चार महिला को काम करने में कितने दिन लग त देखेंगे एक फिसका एकड़ेक्ट अंसरों जाएगा नेश्ट ओचन देख लेते हैं यह और फिर दो संकूंत हैं यह दो यह है संकोय और यह मतलए भी थिक केशक है या अब हो क्या क्याता है अगर मैं यह थी का बक्र बश्ष्टिak च्छितरफल निकाल देता हूं, इसका भी बहुत क्य पुष्टे च्छितरफल निकाला की तना हो जाएगा При RL, बी का 2 गोना है, यह A है और यह B है, इसका 2 गोना है, अगर यह Ay हो गया, तो यह कितना हो जाएगा, 2 हो जाएगा, ठीक है, पाई से पाई कट गया आप क्या कह रहा है कि B की तरीयक उचाई A की दूगनी है अगर क्या करता हूँ B की तरीयक उचाई A की दूगनी है जो A मान के चलो कि इसकी तो A की जो तरीयक उचाई थी वो A थी और इसकी तरीयक उचाई कितनी हो जाएगी दो हो जाएगी है ना तो क्या पूछ रहा है A और B की तिरज्यों का नुपात पूछ रहा है तो ये तो A की तिरज्य है और ये B की तिरज्य है यानि की R और R1, R2 इतिकल्टू में ये दो इदर चला गया 2 दूनी 4 और 1 नीचे आ गया यानि की जो आसका इसका अंसर हो जाएगा वो कितना हो जाएगा 4 ratio 1 इसका अंसर हो जाएगा यानि की option D इसका एकदम correct अंसर हो जाएगा next question देख लेते हैं किसी वस्तू का विक्रेमॉले उसके क्रेमॉले का 84 परतिशत है तो CP CP हो गया 100 और इसका जो विक्रेमॉले है इसका 84 परतिशत है यानि की जो इसका SP हो जाएगा वो कितना हो जाएगा 84 हो जाएगा अब क्या कह रहा है कि क्राय मुल्य में 20 परतिशत की वरदी हो गए यानि कि ये क्राय मुल्य था इसके अंदर 20 परतिशत की वरदी हो गए तो कितना हो जाएगा 100 से 120 और क्या कह रहा है कि विक्राय मुल्य में 25 परतिशत की वरदी हो गए पयर का क्तिस प्रतीशत क्या मतलब होता है इसका मतलब होता है आप क्तिस बढ़ जाएगा एक सफॉ आप क्या कह रहा है तो पहले की हानी के मुकाबल ına camera one ऑपでも क्तिस हुरी है यह जो यहां पर हाल्व हो रिए वह कितनी हो री है पंद्रा की तो हाली ज्यादा हो ठीकार फंप प्रिक zost कम रही है तो कितने कम हो रही है कि मुर्य उकितने मेंपढूरियाइएंडै चार एक परतिश्चत हानि कम हो रही है तो यह scream yeah यानि कि इसका D answer हो जाएगा next question देखो एक निश्चे दासी का 14 परतिशत वार्सिक व्याज की दर से साड़े तीन वर्सों का जो साधर व्याज है वो कितना है 3731 है यानि कि P is equal to 14 के बटे में 104 ती बारा और 13 के बटे में 4 इस जिगल तो में कितना हो जाएगा 3731 हो जाएगा इ साथ से कर जाएगा साथ दूनी 14 साथ चोग अठाई साथ एकम साथ और दो दूनी चार ठीक है P is equal to में यह 100 इंटू 2 200 हो जाएगा 41 इंटू यह 200 उपर जाएगे multiply हो जाएगा 41 के पार to 400 ब्राइगे 32 یानि कि जो इसका पिंसीपल था जाएगे जो इसका मूलधः था वो जाएगे आप क्या क defending जाぬ धर पर जाएगा 8200 वाकि मूलधः तो आपको पता चल गया कितना हो जाएगा 8200 इनिकि पहले कि आदी यानिकि पहले 14 परतिशत थी तो अब कितनी हो जाएगी 7 परतिशत थी तो 5 सही यानि कि 5,5 सालों में उसी राशी का मिश्रधन कितना हो जाएगा यानि कि यहां से ब्याज निकालेंगे और उस ब्याज को 8200 में जोड देंगे यानि कि 2,5,10 और यह कितना हो जाएगा 11 के बटे में 2 इसका यहां से ब्याज निकाला हमने 2,0 से 2,0 गट गई और 2,2,2,2,6,8,2,1,2 11,37,17 इंटू में कितना हो जाएगा 41 यानि कि 77 इंटू में 4,78,2 4,78,2 3,7,8,7,11 यानि कि कितना हो जाएगा 31, seine 35 यह इसका क्या आगया यह आगया इसका था क्या पूछ रहा था आप से पूछ रहा था यानि कि 220,400 और 31,57, 31,57, 75,3,18,11, यानि कि 11,375, यानि कि इसका option, D इसका एकदम correct answer हो जाएगा, थोड़ा सा land थी था, और कोई नहीं था, इसके नहीं था, नाश्ट कोशन देखो, लास्ट कोशन होने वाला है, आज का, क्या कहा रहा है कि company C में महिलाओं करमचारियों की संख्या, company C कहा है, यह थी company C, देखो मैंने तब ही मैंने खाता है कि, जब भी आपके पास D.I के कोशन आने हैं, सब को एक साथ करने है, देखो हम लोगों में पहले निकाला है ना, तो तब हम, जब हम पहले निकाल चुके हैं, तो बार-बार महनत करने की जुलत नहीं है, अब पता नहीं यह वो चीज़ याद रहेगी या नहीं रहेगी, तो C में महिलाओं कितनी हैं, महिलाओं हैं साथ, यानि कि साथ के बटे में पंदरा, पंदरा दूनी 30, पंदरा चौक 60, और 24 साथ के कितना होता है, 168, 7 चौक 28, 2 साथ दूनी 14, और 2 कितना हो जाएगा, 168 हो जाएगा, यह कितनी हो जाएगी, C में महिलाओं हो जाएगी, C में महिलाओं, अब क्या पूछ रहे हैं, कि E में पूरुष करमचारियों के संख्या से, E कितना है, 280, पूरुष कितना है, 3, यानि कि 280 के बटे में, 3 के बटे में, 8, 8 है कम 8, 8 तिय 24, 8 पंचे 45, 35, 35, तिय कितना होता हैं, 105, 105 यह क्या हो गए, मैन आ गए, यह क्या आ गए, और 105 आ गया नीचे, इंटू में आ गया 100, यानि कि 7 ने में, 7 ने में 63, 7 एकम 7, 7 पंचे 35, 3 तियनो, 3 पंचे 15, 5 एकम 5, 5 दूनी 10, यानि कि 60 परतिशत क्या है, ज़्यादा है, यानि कि option, एस का एक्दम करेक्टन सब हो जाएगा, next question, बस ये 25 question था, यहां तक हमारे सारे complete हो गए है, उम्मीद करता हूँ कि आपको सारे question सवंज में आये होंगे, और आप ये ना सोच रहे होंगे, कि ये question तो GD का है नहीं, ये कहीं और से किसी और का paper है, और मैं आपको मुर्क बना रहा हूँ, उस चीज से भी मुझे discuss कर सकते हो, ठीक है, तो मिलते हैं फिर next इसी वीडियो में, कल ही मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिन, जय बारत,